आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि हमारा बात करने का तरीका कैसा होना चाहिए। इस वीडियो को हम एक विचार से माध्यम बनाकर आगे बढ़ाएँगे। सुकरात कहते हैं कि हमें हमारे विचार ही बनाते हैं, इसलिए शब्दों पर नहीं, अपनी सोच पर ध्यान दें। विचार हमेशा ज़िंदा रहते हैं। हम जब भी किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो हमें सबसे पहले उसने बात करना होता है। काफ़ी लोगों को समझ नहीं आता है कि वे अपनी बात की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। हम दूसरे लोग से बात करने में काफ़ी डरते हैं। इन सब का एक ही कारण होता है, बात करने न आना। हम इस पोस्ट में जानेंगे कि किसी व्यक्ति से बात कैसे किया जाता है। बात करना किसी इंसान के लिए बहुत ही मुश्किल काम नहीं होता है। हम बचपन से ही किसी से बात करना सीखते आ रहे हैं, लेकिन फिर भी हम किसी से बात करने से डरते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो किसी से कभी भी बड़े आराम से बात कर लेते हैं। इन लोगों को बात करने की टिप्स पता होती है, जिसकी मदद से यह अच्छे से बात कर लेते हैं। किसी से बात करना मुश्किल नहीं होता है, मुश्किल होता है बात को शुरू करना। बात शुरू करने में ही मुश्किल होता है। जब एक बार किसी के साथ बात शुरू हो जाता है तो उसके बाद बात को आगे बढ़ाना आसान हो जाता है। इस बात को अच्छे से याद रखे। बात करते समय धीरे बोले। किसी से अच्छे से बात करना है तो जब भी बात करें, धीरे आवाज़ में बोलने की कोशिश करें। इतना भी धीरे ना बोले कि सामने वाले को सुनाई ही ना दे, लेकिन काफ़ी तेज आवाज़ में भी ना बोले। धीरे बोलने से साफ़ आवाज़ निकलती है। इसके साथ ही सामने वाले को जो आपकी बात को सुन रहा होता है, उसको काफ़ी अच्छा लगता है। धीरे बोलने से हर बात दूसरे के मन तक पहुँचता है। गले से बात बोले। अच्छी बात करने का यह भी एक तरीका है कि बात को गले से बोले। दूसरे शब्दों में जब भी किसी दूसरे व्यक्ति से बात करे तो आवाज़ को गले से निकाले, न कि नाक से। काफ़ी बार ऐसा देखा जाता है कि लोग बात करते समय नाक से आवाज़ निकालते हैं। यह उनकी आदत बन चुकी होती है। लेकिन नाक से आवाज़ निकालकर बात करने से वह बात दूसरे व्यक्ति को समझ नहीं आता है। इसके साथ ही नाक की आवाज़ से दूसरे को गुस्सा भी आता है, जिसके कारण अच्छे से बात नहीं हो पाता है। अच्छे तरीके से बात करने के लिए गले से आवाज़ निकाले, मीठे शब्दों का चयन करे। बात करते समय शब्दों का एक अलग ही महत्व देखने को मिलता है। जब हम किसी दूसरे से बात करते हैं तो हम शब्दों के सहारे ही बात करते हैं। ऐसे में काफ़ी ज़्यादा अहमियत शब्दों का बात करने में देखा जाता है। कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो सामने वाले को अच्छे लग सकते हैं तो कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं जो सामने वाले को बुरा महसूस करा सकते हैं। ऐसे में बात करते समय सही शब्द का चयन करना ही बात करने का अच्छा तरीका होता है। उदाहरण के साथ बात कहे।
अच्छे से बात करने का तरीका यह होता है कि बात करते समय किसी अच्छे उदाहरण के साथ अपनी बात को कहा जाए। ऐसा करने से दूसरे काफी ध्यान के साथ हमारी बात को सुनते हैं। बात करते समय उदाहरण का इस्तेमाल करने से दूसरे समझ पाते हैं कि हम जो कुछ भी कह रहे हैं वह सच है और इसका उदाहरण भी मौजूद है। इस तरह से बात करने का उदाहरण आपको हर कामयाब व्यक्ति में देखने को मिल सकता है। दूसरे को बोलने का मौका भी देना। किसी से बात करने का यह मतलब नहीं होता है कि बस हम ही बोले। दूसरे को भी बोलने का मौका देना भी बात को करने का अच्छा तरीका होता है। अच्छे तरीके से बात करने के लिए दूसरे को भी बोलने का मौका देना होता है। जब हमारी बात का खत्म हो जाए, तब दूसरे को बोलने को कहना, ताकि दूसरे भी बोल सके। कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब हम बोल रहे होते हैं, तभी दूसरे जिससे हम बात कर रहे हैं, वह भी कुछ बोलना चाहते हैं। ऐसे समय में हमें शांत हो जाना चाहिए और सामने वाले को बोलने को कहना चाहिए। बात करते समय दूसरों को भी बोलने का मौका देना संवाद का महत्वपूर्ण हिस्सा है और यह समझाने का तरीका है कि आप उनकी राय और विचारों का महत्व समझते हैं और समर्थन करते हैं। यह एक सकारात्मक और साझेदारी बातचीत की स्वाभाविक भावना को बढ़ावा देता है और साथ ही यह आपके बातचीत साथी को आत्मसमाधान और संवाद में सहयोगी बनाता है। जब आप बात करते समय दूसरों को भी बोलने का मौका देते हैं तो आप यह मतलब कर रहे हैं कि आप सिर्फ अपने विचारों को नहीं प्रकट कर रहे हैं, बल्कि आप दूसरों के विचारों और परिपूर्णता को भी महत्व देते हैं और उन्हें स्वतंत्रता से अपने विचार और विचारों को साझा करने का मौका प्रदान करते हैं। इसलिए बात करते समय दूसरों को भी बोलने का मौका देना संवाद को गुणवत्तापूर्ण बनाता है और एक सहयोगी और साझा दृष्टिकोण का निर्माण करता है। यह संवाद को सुखद और समृद्धकरण कर सकता है और लोग एक दूसरे के साथ बेहतर तरीके से सहयोग कर सकते हैं। गलती होने पर तुरंत सॉरी बोले। जब हम किसी दूसरे से बात कर रहे होते हैं, तब हमसे कुछ गलत शब्द भी बाहर निकल जाते हैं, या तो फिर हम किसी विषय व वस्तु के बारे में बुरा बोल देते हैं। ऐसे समय में हमें तुरंत सॉरी बोलना चाहिए, चाहे हम बड़े व्यक्ति से बात कर रहे हो या फिर किसी छोटे व्यक्ति से। अगर बोलने में कोई गलती हो गई हो तो हमें तुरंत ही माफी मांग लेना चाहिए। माफी मांगने से हम अपने शिष्टाचार को दिखाते हैं। बात करते समय गलती होने पर तुरंत माफी मांगना एक सबसे महत्वपूर्ण संवाद कौशल हो सकता है और यह आपके संवाद को सुधार सकता है और आपके संवाद साथी के साथ संबंध को मजबूत कर सकता है। यह बहुत अच्छी आदत है कि जब आप बात करते समय गलती करते हैं तो तुरंत माफी मांगने का प्रयास करें। माफी मांगने का संकेत देता है कि आप संवाद के महत्व को समझते हैं और आपका उद्देश्य सही तरीके से संवाद बनाना है।
संवाद में गलती हो सकती है, क्योंकि हम सभी मनुष्य होते हैं और गलतियाँ होती रहती हैं। लेकिन माफी मांगने का साहस दिखाना और गलती से सीखने का योग्यता दिखाना संवाद को मजबूती और सुधारने में मदद कर सकता है। जब आप बात करते समय किसी गलती का पता चलता है तो तुरंत माफी मांगने का मतलब है कि आप उस गलती को स्वीकार कर रहे हैं और उससे संबंधित व्यक्ति से क्षमा याचन कर रहे हैं। यह एक सबक सीखने और अच्छी बातचीत को बढ़ावा देने का महत्वपूर्ण तरीका हो सकता है। ये तरीके से आप गलती की पहचान करने और उसके साथ संबंधित व्यक्ति के साथ अच्छे संबंध बनाने का प्रयास करते हैं, जिससे संवाद में सुधार होता है और दोनों पक्षों के बीच सहमति और सहमति की भावना बनी रहती है। बात करते समय सामने वाले के आंखों से संपर्क बनाए रखना। जब भी किसी व्यक्ति से बात कर रहे हो तो दूसरे व्यक्ति की आंखों से संपर्क बनाए रखना जरूरी होता है। आंखों में संपर्क बनाए रखने से दूसरे हमारी बात को ध्यान के साथ सुनते हैं। दूसरों को हमारी आंखों में सच्चाई दिख जाती है और हम दूसरों के बारे में भी जान लेते हैं। आंखों से संपर्क बनाकर बात करने से हमारा कॉन्फिडेंस भी नजर आता है। हम सामने वाले को दिखा पाते हैं कि हम कितने कॉन्फिडेंस है। कभी ऐसा भी होता है जब हमें एक साथ काफी लोगों के साथ बात करना होता है। ऐसे में एक एक व्यक्ति से आंखों का संपर्क बनाते रहे। चेहरे पर मुस्कान बनाए रखना। अच्छे से बात करने के लिए बात करते समय चेहरे पर मुस्कान बनाए रखना जरूरी होता है। जब भी किसी से बात करे तो अपने चेहरे पर मुस्कान बनाए रखे। बात करते समय ज्यादा हंसना भी अच्छा नहीं होता है। धीमा हंसना भी काफी होती है। बात करते समय चेहरे पर मुस्कान बनाए रखना एक सामाजिक सूचना या एक सशक्त संवाद कौशल का हिस्सा हो सकता है। यह एक सकारात्मक संकेत हो सकता है जिससे आपका संवाद साथी या संभाषण सुनने के लिए खुश और स्वागतम महसूस कर सकता है। इसके अलावा मुस्कान एक सामाजिक और सशक्त संवाद कौशल का एक प्रकार हो सकती है जिससे आपके व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन में सकारात्मक परिणाम हो सकते हैं। चेहरे पर मुस्कान बनाए रखना एक महत्वपूर्ण सामाजिक संवाद कौशल है, जिसे सकारात्मक नेतृत्व भी कहा जाता है। यह एक अनुभव का हिस्सा हो सकता है जो बातचीत को अधिक सुखद और समझदार बना सकता है। इसके रूप में मुस्कान एक सकारात्मक संवाद कौशल के महत्वपूर्ण हिस्सा हो सकती है, जो आपकी बातचीत को और भी सुखद और साफ बना सकती है। दोस्तों, आज हमने आपको एक बहुत ही मजेदार टॉपिक के बारे में बताया है, जिसका नाम बात करने का तरीका है। दोस्तों, किसी व्यक्ति से बात करने के लिए हमें बात करने का तरीका आना चाहिए।
अगर हम किसी व्यक्ति से अच्छे से बात नहीं करते तो हमारी बात बिगड़ एच जाती है और हमारा काम अधूरा रह जाता है। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो देखकर और सुनकर किसी से बात करने का तरीका आ गया होगा। दोस्तों, ऐसी ही मजेदार और ज्ञानवर्धक जानकारी को सीखने के लिए हमारे साथ हमारे हर वीडियो पर बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।